नमस्कार विद्धर्थी मित्रनों या वीडियो मदे आपन शिक्नार होत कैपैसिटर कैपैसिटर हाँ एलेक्ट्रोनिक किवाँ डीजिटल सरकीट्स मदे वापर लेज़तो डीजिटल उपकर्णान मदे कैपैसिटर चा मूठा प्रमानात उपए होतो जास्वा मोबाइल चार्जर है त्यास बरुबर मेडिया प्लेयर है त्यास बरुबर कैपैसिटर चा उपए होगा फैन मदे सुद्धा होता स्तू तर मायकड़े एक डीजिटल सरकीट है तर या डीजिटल उपकर्णा मदे हैं टिकाड़ी तुम्हाला जे दोन सिलेंडिकल प पार्ड दिस वता है या पार्ट ना क्यों हैं या कामपोड़न्स ना आपन कैपैसिटर असमन्तु यह ठीकाड़ी दोन कैपैसिटर साइज जी सिलेंडिकल आकारा जी आए तर कैपैसिटर मजे नियमकों का है एन एर्रेंजमेंट आफ टू कंड़क्टर सेपरेटेर या एलेक्तिक मेडियम वन ओफ वीच ऊषर्थ रिच्टेज मैं इस कॉल्ड़ कैपैसिटर तो कैपैसिटर मजे दोन कंड़क्टर से शता दुसा हां एक पंड़क्टर आए और दूसरा कंड़क्टर आए यह दोन कंड़क्टर्ण बापार नियमकों के लिए लाह सते आण याठीकनी जो कैपेसीटर आहे तो साध प्रकंधाओ कैपेसीटर में खुल लेला आहे उपन के लिला आए तो याठीकनी तुम्हाला या' क्यापैसिटर में दिशता है पांधर रंगाचो मेटल कभर तो अश्या प्रकर देव सिरेंड्रिकल मेटल कभर आए त्यावर एक पॉलिखिन लाव लेला है जे आठीकानी में काड़ों डख लेला है आणि तेच्छा आत मदे दोन मेटल पट्ट्या सतात जसा ही एक पट्टी आहे आणि आपट्टी चा मदे इंसुलेटिंग मेडियम आहे जसा है तुम्हाला दिसत आहे तरहे आहे इंसुलेटिंग मेडियम आणि तेच्छा वर अनकी एक पट्टी बंजे दोन पट्ट्यां चा मदे इंसुलेटिंग मेडियम आहे आणि है दोन पट्ट्या मजे यहा तोन कंड़क्टर से है यहां दोन पट्टयन ना दोन वायर्स जोड लेलिएस्ता आज दोन वायर्स आशा क्याप मधून बाहर काईड लेलिएस्ता और इस सर्व एरेंजमेंट जी है ति एका मेटल केस मदे बंद की लिएस्ते आणि हां आज मिला आपन मुन्तों कैपेसिटर तर विद्यर्थी मेंतरणों कैपसिटर मंजेका है तर अपन पाहिली दा है पड़ यां कैपसिटर निमको कसे सटी वा पड़ लेलातें तर तर कैपसिटर इस धीज डिवाइस वीच है जी capacity to store a charge charge साठों ठी होने सथी capacitor चा प्रमुख्यान उपयोग होतु आदि तैस बरुबर हाँ साठों लेला जो चार्ज है तो वेगविगलया electronic device मदे वेगविगलया कार्या सथी वाप पर लेजातु तर अशा है capacitor चा मदे किती चार्ज आपन साठों ठेवुशक्तो यहला आपन capacitance कि वहाँ capacity of the capacitor असमानतो तर capacitance मजे का the ratio of charge to potential of a capacitor is called its capacity तो एक खाल्या capacitor मदे जहाँ आपन charge store करतो त्या वड़ेस त्यात potential निर्मान होते हैं आणि है चार्ज आणि पोटेंशियल ता रेश्यो मजे q upon v हैला आपन मनतो capacity कि वहाँ capacitance of the capacitor है capacitance unit है यहाँ unit of capacitance farad आणि यह चे dimensions है यह-1 L-2 T raise to 4 A raise to 2 यह दिखानी A मजे unit of current that is ampere मजे A मजे current T मजे time L मजे length यह मजे mass definition of farad तो आपन पाहे लगए capacitance unit है farad है मौन एक farad को शाला मनाई चो the capacitance of a capacitor is one farad if one coulomb charge required to raise its potential by one hold तो एक farad capacity मजे काई जर एक खाल्य capacitor ची capacity ही एक farad ऐसेल वन फेरेड ऐसेल तो और त्या capacitor मदे वन कुलों चार्जर अपन एड के ला तो त्याचो potential वन होल्ट नो माड़ते उधान आड़तो जर पास होल्ट potential असेल एचो सहा होल्ट six hold potential कर ने साथी जर वन कुलों चार्ज आपलेला त्यापकेशीटर ना द्यावालागत असेल तो त्याच आठ्च है क्यापकेशीटर ची कैपेशीटर ची कैपेशीटिया है वन फैरीड अता अपन पहाला रोत principle अपकेशीटर यह कैपेशीटर नेम को कुंते तत्वावर आधारीत आही principle अपकेशीटर तर principle of capacitor is nothing but it is the electrostatic induction तर electrostatic induction मंजे का है समझा एक चार्ज रबोड़ी आहे जेचा वर पॉजिटिव चार्ज है आनि तेचा जवर जर आपन अंचार्ज रबोड़ी ठीवली तर चार्ज बोड़ी मुळ अंचार्ज बोड़ी मधी चार्ज नेरवानू तो तेचा जवर चा मंजे नियर एंड ला हाँ अंलाइक मंजे निगेटिव चार्ज तयार वी आनि दूर चा मंजे फार एंड ला पॉजिटिव चार्ज तयार होतो यहाँ गुणधर माला कि मुआ यहाँ प्रेंसिपल लापन मंतो इलेक्ट्रोस्टाटिक इंड़क्शन अताया डिकाने हाँ जो तोस्तो फ्री चार्ज आनि अलाजर मी अर्थ कनेक्शन दिला अर्थिंग केला तहां चार्ज डिसेपेर होतों तर यहाँ तत्वावर हाँ कैपेसिटर आधार लेला है तो यह अधिकानी संद्रा दोन कंड़क्टर साहे अला आपन नावद्यू पीवन पीटू आनि पीवन यहाँ कंड़क्टर बर भी प्लस क्यू अबड़ा चार्ज निर्मान के लेला है तर यहाँ पीवन कंड़क्टर मुळ पीटू है चा आतिल भागा वर माइनस क्यू चार्ज निर्मान हुईल आनि बाहेर चा भागा वर प्लस क्यू चार्ज तैयार हुईल तर हाँ प्लस क्य q-charge वो आये तो अर्फिं कुरूं आपक लेला काढूं टकता है तो ऐसे थ्या मुढ़ यह क्येसितर वर तक्त एका प्लेट वर प्लस Q चार्ज आने एका प्लेट वर माइनस Q चार्ज आप लेला दिसुली अता है ठीका निए प्लेट P1 चीजी कैपेसिटी आहें तला आपन C1 भनो फक्त एकस प्लेट असती अपलेकड़े प्लेट चीजी कैपेसिटी जरेच और प्लस Q चार्ज आसे तो तेची कैपेसिटी रही Q अपन V1 परतु या ठीका निए दोन प्लेट दवल दवल आहें त्या मुला अलाइक चार्जे से या ठीका निए तयार होता आथ आणि त्या मुला प्लेशल रिडियूस होते समझा है अर्रेंजमेंट चा पुटेंशल आहे V2 तर समझा है V2 मंजे P2 या प्लेट चा पुटेंशल आहे आणि V1 है प्लेट P1 चा पुटेंशल आहे तो रिजल्टन पुटेंशल रही V is equal to V1 minus V2 आणि त्या मुला यहां अर्रेंजमेंट ची कैपेसिटी मंजे C2 is equal to Q upon V मंजे Q upon V1 minus V2 आता अब्यसली V1 minus V2 is less than V1 बंजे V1 minus V2 यह V1 पेक्षा कमी आहे आणि त्या मुला V1 minus V2 हाँ डिनोमेटर हाज लें मुला C2 हा C1 पेक्षा जास्ता मंजे C2 is greater than C1 तर यहां सुत्रवर्ण अपलायास लग्षते तै कि दर आपन एकस प्लेट घेतली तर त्या मदे त्या मदे त्याची कैपेसिटी कमी आस्ते त्या उड़े चार्ज़वार त्याची पोटेंशल जास्तास लें मुला Q upon V V ची वेल्यू जास्तास लें मुला C ची वेल्यू कमी होते तर सिंगत कैपेसिटी कमी आस्ते पर त्याची कैपेसिटी कमी आस्ते पर त्या यह वेजी तर आपन आपकेसिटर तो कैपेसिटर में जे दून कंडक्टरस वापकर लेले आए त्याचा साईज वरून कैपेसिटर चे प्रकार पड़ता तो कैपेसिटर चे फीन प्रकार आहे नमबर वन पैरलल प्लेट कैपेसिटर जा मदे प्लेट्सा आकार हाँ प्लेन सीट सरकास थो आणि हाँ दोन प्लेट्स एक में करना पैरलल ठेवडिल आस्ता त्या मुण हैला मंता पैरलल प्लेट कैपेसिटर दूसरा है स्फेरिकल कैपेसिटर जा मदे दोन कंड़क्टर जास्ता ते स्फियर चा आकारा जास्ता बढ़नेला स्फेरिकल कैपेसिटर मनता आणि तीसरा है सिलिंड्रिकल कैपेसिटर या सिलिंड्रिकल कैपेसिटर मदे दोन सिलिंडर सस्ता आणि जे को एक्सियल हस्ता मदे दोनी चे एक्सिस सेम आए आशा प्रक्मर्ची तीन कैपेसिटर्स अपने आठीकानी पाहिले एक पैरलन प्लेट कैपेसिटर, स्फिरिकल कैपेसिटर आणी सिलेंडरिकल कैपेसिटर कैपेसिटर्स दरी वेगवेगलाई पर कडचे असले तरी सर्वांच प्रिंसिपल आनी वर्किंग हे सार्खोच आए अता आपन पहाणा रोद कॉंबिनेशन आफ कैपेसिटर्स तो हे अशे कैपेसिटर्स है जाची कैपेसिटी ही फैरेड मदे असते हे परन्तु फेरेड एक कुक मूठ़ यूनिेट आहें त्याईव जी लहाण यूनिट स्वाप लेजाता जस्वर माइक्रो फेरेड neo farad आनी पीको फेरेड तर वन माइक्रो फेरेड इस इक्वल तन ड़ स्टू माइनस 6 फैरेड 1 नेलो फैरेड is equal to 10 डिस तू माइनस 9 फैरेड 1 टिको फैरेड is equal to 10 डिश टू माइनस 12 फैरेड अता अपलेवाला मार्केट मदे हे विग वेगलाा माइकरो फैरेड चे कैपेसीटर समेलता आन अपलेया गरे मासीटम्स मेलता जाशे तो केपेअ हैं केला होते हृत तो कामबीपनेशन केला है है किला आ looाल तो ञापन या सीरिज ही यहे झीडल ले क्नी है लेसे यहां प्यूल दूसरा है को पहलना है सीरीज या मदे हाँ कैपेसिटर है जाची कैपेसिटर है C1 आनि दूसरा कैपेसिटर जाची कैपेसिटर है C2 है एक में गाला सीरीज मदे जोड ले अलाजर सेल क्योंगा बैटली जोड ली तर त्या मुळ या एरेंजमेंट चा दून टू कला मझे A आनि B चा मदे आपलेला पुटेंशल डिफ्रेंस में तो V आनि हाँ पुटेंशल डिफ्रेंस जो आहे तो C1 आनि C2 हाँ दोन कैपेसिटर मदे विभाग ले दो तो आएक्रोस C1 मंजे C1 चा एक्रोस आपलेला पुटेंशल डिफ्रेंस में तो V1 आनि C2 चा एक्रोस आपलेला पुटेंशल डिफ्रेंस में तो V2 आड़े त्या मुळ V is equal to V1 plus V2 अथा अपले रमाहिते हैं कि C is equal to Q upon V आणि मदो C1 is equal to Q upon V1 आणि C2 is equal to Q upon V2 so putting this value or from this V1 is equal to Q upon C1 and V2 is equal to Q upon C2 अथा या V1 आणि V2 चेदर value अपने अमडे ठ्योल्या तर अपले रमाहिते हैं C2 अथा हां Q जर लेफ साइड लागेतला तर V upon Q is equal to 1 upon C1 plus 1 upon C2 आणिया अपले रमाहिते हैं कि Q upon V is equal to C बड़ुन V upon Q is equal to 1 upon C बड़ुन V upon Q ला आपनि 1 upon C is equal to 1 upon C1 plus 1 upon C2 तर हां जो C1 आहे हां C जो आहे याला C याला मन्ता इक्विवेलन क्यापैसिटी आफ सिरीज कॉंबिनेशन तर C ची रेजियों आपनेला करता है थे C is equal to C1 C2 divided by C1 plus C2 आता है या ठीकाणी जार दोन चैवेजी दोन पेक्षे जासत मजे N कैपैसिटर्स इस सिरीज मन्ता जोड़ ले स्तील तर तैची कैपैसिटी आपलेला रिजल्टन कैपैसिटी मेल 1 by C is equal to 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3 up to 1 by Cn तो यहां कॉंबिनेशनला आपननों तो सिरीज कॉंबिनेशन दूसर्या पर करता है तो आपननों तो पैरलल कॉंबिनेशन अपलेला अपला निवरिकल एक्जम्पल सोडवाए चाहे तैसाथ यहां फोर्मुला लगना रहे तो फोर्मुला अपने याटिकाने लियोन गयो है C is equal to C1 C2 divided by C1 plus C2 हाँ है सिरीज कॉंबिनेशन चा फोर्मुला अथा आपन पैरलल कॉंबिनेशन पहुए यहार यहार पैरलल कॉंबिनेशन ऑफ कैपसिटर जा मधि कैपसिटर से एक में करना पैरलल अशे जूद लिए सता जया चाह जब प्लेट्स की हुआ कंड़क्टर साहे एका पमन पॉइंट लाँ जूद लिए और दूसरह प्लेट्स की हुआ have a दूसरा common point ला जोड़लीले आणि ही जी arrangement है तेका sales क्योंवा बैटरी ला जोड़लीले हैं अता याँठी गणि दोन ही capacitor ची capacity वेगवेगली आए C1 आनि C2 परन्तु येंचा मरे potential difference वाए तो सार्का चै वी आनि capacity वेगवेगली आसल्या मुला C1 यहाँ capacity वार चार्ज निर्वानोतु Q1 आनि C2 वार चार्ज निर्वानोतु Q2 दूसरा प्लेट वार minus Q1 minus Q2 आता by definition C is equal to Q upon V त्याम हुआ Q is equal to Cv, Q1 is equal to C1 V आनि Q2 is equal to C2 V याठी करी Q is equal to Q1 plus Q2 तर याठी करी ज़र अपन वेल्यू स्टी लेटर Q1 is equal to C1 V plus Q2 is equal to C2 V, V common, देर्फोर C1 plus C2 into V आनि V जर अपन लेट साडला गेतला, तर Q upon V is equal to C1 plus C2 आता अपलेरा मैं तें कि Q upon V is equal to C, मनूं C is equal to C1 plus C2 याठी कानी C ला मने जो equivalent capacity of the parallel combination तर जर याठी केपेसिटर साथे अपन पैरलल जोडले, तर C1 is equal to C1 plus C2 plus C3 आप्टू C1 तर याठी कानी जो पैरलल गॉंबिनेशन आनि जर equivalent capacity incidence आए C is equal to C1 plus C2 याठी केपेसिटर साथे तर C1 plus C2 plus C3 अप्टू C1 अथा अपन अपना numerical example शुरू या या numerical example मदे एक figure दिली लिया है प्रश्ना है from figure find the capacitance of capacitor C if capacitance between A and B is 1 microfarad A आनि B मजे या पूर्ण सर्कीट चा जो resultant कि हुआ equivalent capacitance आहे तो आहे 1 microfarad आनि याठी कानी बरेश्य capacitors दिली ले जो काई series मदे काई पैरनल मदे तो combine combination आहे आनि आपले दा कड़ेशे capacitors C ची value कड़ेशे याठी कानी C1, C2, C3, C4 आनि C5 चा वेल्यूज या दिली ले आहे आनि C ची value कड़ेशे तो आपने याठी कानी पहलेंदा या सर्कीट ला simple करूया जसल C3 आनि C4 हे parallel आहे C3 आनि C4 हे parallel आहे आनि ट्या मुळ रिजल्टन्ट आहे तो मिलेल आपलेला आपने याला मनुँ C A आनि हे parallel असले मुळ पैर्लल कॉंबेनेशन C is equal to C1 plus C2 मन्जे आठी कनेल C A is equal to C3 plus C4 आनि C3 ची वेल्यो आफ 4 माइक्रो फेरेड प्लस C4 ची वेल्यो आफ 4 माइक्रो फेरेड मन्जे आपलाइंसरल 8 माइक्रो फेरेड आता हे सर्कीट अशा प्रकार सुभी हाँ C5 आनि हाँ दोनी चा पंबिनेशन मन्जे C A हे दोनी आता सीरीज मदे आहे जोसा हाँ C5 आनि हा दोनी चा पंबिनेशन जी आहे आनि सी फूर्च आला आपन मनूं C A आता हे C5 आनि C A हे सीरीज मदे आहे और या सीरीज सा एक्वेलेंट रेजिस्टंसील C B आनि पैरल कॉम्बिनेशन साखी फॉर्मुलाइं C B is equal to C1 C2 divided by C1 plus C2 मजे C5 CA divided by C5 plus CA तो C5 ची वेल्यो आहे 1 माइक्रो फेरेड मल्टीप्लाइड बाइ C A ची वेल्यो आहे 8 माइक्रो फेरेड डिवाइड बाइ C1 प्लस 8 मजे 8 बाइ 9 माइक्रो फेरेड अतो या ठीकानी हा तीन क्यापेसिटर चा मंजे C3 C4 आनि C5 या शर्वान चा मिलूं आपले ना मिला जाए या एकक्रों क्यापेसिटर याथा क्यापेसिटी याए C B अताहा या ठीकानी C1 आनि C2 पहुया C1 आनि C2 सीरीज मदे आहे C1 आनि C2 या आहे सीरीज मदे आनि सीरीज कॉंबिनेशन साथी फॉर्मूला है C is equal to C1 C2 divided by C1 प्लस C2 तहां फॉर्मूला आपनों आपरिया यहां क्यापेसिट या दुनी चा रिजल्टन क्यापेसिटी या आपनों C C C C is equal to C1 C2 divided by C1 plus C2 तर C1 आहे 8 आनि C2 आहे 4 बढ़न 8 इन्टो 4 divided by 8 plus 4 तहां 32 divided by 12 एट बाइ 3 माइक्रो फेरेड अता यहां अपनों आपनों आपनों दुन क्यापेसिटीटर प्याड़ दलीलेट एक हैं C C आणि दूसरा हैं C B हैजर आपन पाहिलेट तरह हैं दुनी पैरलल अस्तिल अश्या प्रकारी हाँ है क्यापेसिटर C आणि हाँ C3 C4 आणि C5 हैंचा म्यून तयार जालेला C B C1 आणि C2 बसुन मेला लेला C C C1 आणि C2 बसुन मेला लेला C C तर याठी कानि C C आणि C B है एक मेकाना पैरलल अहें आणि पैरलल कॉंबिनेशन साथी फॉर्मूला है C is equal to C1 प्लस C2 आणि त्या मूलोयाचा तर रिजल्टंट आपलेल अमरेज C D is equal to C C plus C B तर C C हाँ आहे 8 by 3 आणि C B हाँ आहे 8 by 9 तर या दुनी चा एंसर रिते 9 LCM 24 plus 8 that is 32 by 9 आता याठी कानि अपलेज़ों दोनस केपेसिटर्स रहेले एक आहे C आणि दूसरा है C D आणि C आणि C D है सिरीज मगे आहे आणि या दुनी चा रिजल्टल हाँ दिलेलाए 1 माइक्रो फेरेड त्या मुल C A B असा पन याला मुनू C A B is equal to हें सिरीज मगे आहें सिरीज चा फ्रोला अपराई चाए C1 C2 divided by C1 plus C2 आटी कानि C multiplied by C D divided by C plus C D आणि या ची मेल्डियों है 1 माइक्रो फेरेड तो यह दो स्वाल के लापन तो अपलेला मेल C into C D is equal to C plus C D is equal to C C D is equal to C plus C D हाँ सी दर अपन लेफ साइड ला गितला तो C into C D minus C E is equal to C D C common गितला C D minus 1 E is equal to C D मुरून C is equal to C D divided by C D minus 1 आणि C D ची वेल्यों अपन काडलीलिये C D ची वेल्यों 32 by 9 बड़ून 32 by 9 divided by 32 by 9 minus 1 तर 32 by 9 minus 1 is equal to 32 minus 9 divided by 9 और यह एंसर है 23 by 9 तर C is equal to 32 by 9 divided by 23 by 9 9 9 gets cancelled it is 32 32 divided by 23 so the value of C is 32 divided by 23 micro farad विद्धेर्थिमेत्रवन्नों हा वीडियो जोत्तु मला वड़ला सिर्थ लाइक करा सेर करा आणिया चनलल सब्स्क्रेब करा